बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष नित्यानंद राय हमारे साथ हैं, हम उनसे बात करते हैं। उजियारपुर आपकी संसदीय सीट रही है, अगली बार इस बार क्या होने वाला है वहां से?
देखिए, उजियारपुर सीट एनडीए जीतेगी। वहाँ एनडीए से जो प्रत्याशी होगा उसकी जीत होगी। जहाँ तक आपका सवाल है कि आप कहाँ से लड़ेंगे, तो पार्टी मुझको लड़ाएगी तो मैं उजियारपुर से ही लड़ूंगा।
लेकिन चर्चा कहीं और की भी है।
वह गलत है, हमारे विरोधी की विरोधियों की चर्चा है। हमारे विरोधी मान चुके हैं कि वहां से कोई भी लड़ेगा तो उसकी जमानत जब्त होने वाली है, इसलिए वह अफवाह कर रहे हैं। अफवाह करने वाला व्यक्ति कमजोर होता है और अपनी पराजय के एहसास के आधार पर वह अफवाह कर रहे हैं। यह बात गलत है। मैं उजियारपुर से ही लड़ूंगा।
लेकिन वहां से तो बड़े बड़े महारथी वहां पे दावा कर रहे हैं, उपेंद्र कुशवाहा दावा कर रहे हैं।
आए आए हैं, स्वागत है उनका। उपेंद्र जी का हिम्मत है तो आ ही जाए और तेजस्वी जी भी आ ही जाए। हिम्मत है दोनों लोगों को तो आ ही जाए।
लेकिन वो तो दावा कर रहे हैं कि बिहार में इस बार एनडीए का पत्ता साफ हो जाएगा।
दावा तो बहुत कुछ करते हैं वो, लेकिन उनको 2010 भी का रिजल्ट, जब हम और जदयू यानी भाजपा जदयू का गठबंधन था, और आज तो लोजपा भी उस गठबंधन में है। आज भाजपा जदयू और लोजपा का गठबंधन इतना मजबूत है कि एनडीए की 40 की 40 सीट जीतेंगे। आप 2010 की विधानसभा का चुनाव और 2014 के विधानसभा चुनाव, लोकसभा चुनाव का विश्लेषण कर दीजिए, नतीजा स्पष्ट दिखाई पड़ेगा। अगर उन लोगों को विश्वास रहता तो दर दर की ठोकरें खाने के लिए तेजस्वी जी कभी उत्तर प्रदेश तो कभी ममता दीदी के यहाँ तो कभी समता दीदी के यहाँ तो कभी क्षमता दीदी के यहाँ जा रहे हैं।
लेकिन बड़ी रैली कर रहे हैं वो लोग आज लोकसभा कोलकाता में।
हैं? कोलकाता में रैली बड़ा करेंगे, रैली बड़ा क्या करेंगे? कोलकाता में तो ममता जी खुद फ्लॉप हो चुकी हैं और फ्लॉप लोगों का यह कुनबा है, समझे ना।
लेकिन आप लोगों को तो मना कर दिया वहां से वो निकालने के लिए, अमित शाह को जो निकालने वाले थे वहां से रथ यात्रा।
यह तो अलोकतांत्रिक विचारधाराओं का प्रतीक है, ममता जी की निरंकुशता का प्रतीक है और उन अलोकतांत्रिक ढंग से लोक, लो, रोका गया है हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के रैली को। यह बहुत ही लोकतंत्र की व्यवस्था का यह बहुत ही गलत पहलू है, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं हो सकता है। और यह लोकतंत्र की हत्या करने के लिए इंदिरा जी भी चाही थी तो 1977 में परिणाम भुगतना पड़ा था।
ममता आपके इस इस हद तक खिलाफ हैं कि आयुष्मान भारत योजना भी उन्होंने लागू नहीं की और अब सबको एकजुट कर रही है वहाँ कोलकाता में।
ममता जी हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी एनडीए सरकार के केंद्रीय योजनाओं के विरोधी हैं और आज बंगाल की जनता, पश्चिम बंगाल की जनता ममता जी की विरोधी बन गई है, इसलिए वहां उनको धूल चटा देगी इस बार।
लेकिन बीजेपी का प्रदर्शन बहुत अच्छा नहीं रहा है बीजेपी का वहाँ पश्चिम बंगाल में।
नहीं रहा है तो उससे कभी तो हम दो पर थे, दो से आज देखें कितने पे आ गए। आज उस बार हम, इस बार हम कलकत्ता की अधिकांश सीटें जीतेंगे, मैं पश्चिम बंगाल की अधिकांश सीटें जीतेंगे।
बिहार में क्या उम्मीद है इस बार?
चालीस की चालीस, चालीस की चालीस, चालीस की चालीस और एनडीए की जीत सुनिश्चित जीत।
ये दावा तो विपक्ष का भी है।
ये तय है।
तय है।
मंदिर मुद्दा कितना बड़ा होगा?
मंदिर मुद्दा तो यहाँ के देश के जनभावनाओं के अनुरूप है। संवैधानिक दायरे में उसका जो फैसला आएगा, प्रधानमंत्री जी ने आ, कहा है कि संवैधानिक पहलुओं के आधार पर उसका जो फैसला होगा वह मान्य होगा। और मैं जानता हूं कि माननीय उच्चतम न्यायालय भी देश के भावनाओं के अनुरूप और भगवान श्री राम के मर्यादा के अनुरूप उस जमीन के हकदार जो न्यास बोर्ड है, श्री राम न्यास बोर्ड या राम जन्मभूमि के लोग हैं, उसके आधार पर जितने सबूत हैं माननीय न्यायालय जन भावनाओं के अनुरूप फैसला करेगी।
ये हमारे साथ थे नित्यानंद राय। उनका साफ कहना है, उनका इनफैक्ट भरोसा है कि कोर्ट से भी उनको पूरा भरोसा है, कोर्ट से भी न्याय मिलेगा और जल्द ही राम मंदिर अयोध्या में बनेगा। पटना से ETV Bharat के लिए अमित वर्मा।